पश्चिमी उत्तर प्रदेश के खिलाड़ियों ने पूरे विश्व में डंका बजा रखा है और Vinesh Phogat का जो मामला हुआ है उसके बाद से कहीं ना कहीं नाराजगी देखने को मिल रही है और वो ये था कि मात्र 100 ग्राम एक्स्ट्रा वेट होने से उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। जयंत चौधरी कई बार खिलाड़ियों के लिए बातें करते हुए नजर आते हैं, अपनी निधि से खिलाड़ियों को जो सुविधाएं हैं वो देते हुए नजर आते हैं। हमारे साथ आरएलडी के नेता और युवा लोग भी यहाँ पर अब शामिल हैं। इनसे बात करेंगे कि ओलंपिक में जहां गोल्ड आ सकता था और लगभग दहलीज पे ही खड़े हुए थे और गोल्ड लाने की कगार में थे, लेकिन 100 ग्राम वेट, क्या नियम कानून है, सारी चीजें बात करते हैं। सबसे पहले आपसे बात करते हैं, बड़ा डिसअपॉइंटमेंट रहा 100 ग्राम वेट से बाहर होना। बहुत से नियम बताए गए कि इतनी जल्दी नहीं होता है वेट और डाइटिशियन पर, और कांग्रेस की अगर बात करें उन्होंने तो सीधा सरकार पे भी आरोप लगा दिया।
इसमें सरकार का कोई आरोप की सरकार की तो कोई बात है नहीं। वहाँ पे जब वो तीन मैच पहले भी खेल लिए तो उनका जो मैनेजमेंट था उसने इस बात पे पहले ध्यान क्यों नहीं दिया। ये तो एक षड्यंत्र के तहत ही बहन जो हमारी Vinesh Phogat है उसे इन्होंने डिस्क्वालीफाई किया गया है। और इतनी मेहनत करके जो आदमी इतना सपना देखता है यहाँ तक पहुँचने का, वो सारा सप-, सपना चकनाचूर कर दिया उस बहन का। तो इसमें जो है सरकार का तो कोई ऐसा मामला नहीं है, लेकिन जो वहाँ पे मैनेजमेंट है उनका, जो इसे देख रहे थे मामले को, वहाँ पे उसमें उनका गड़बड़ हुई है।
षड्यंत्र आपको किसका लगता है?
नहीं, इसमें तो स-, भाई भारत सरकार का तो यहाँ तो जो भाई पेरिस में ये हो रहा है, तो जो हमारे यहाँ इसको देख रहे थे उन्हें भी थोड़ा सा मामला उन्हें देखना चाहिए था, जो स्टाफ के लोग थे उन्हें देखना चाहिए था।
जो स्टाफ के लोग थे, मतलब मतलब स्टाफ ने सही जिम्मेदारी नहीं निभाई, कोच ने, डाइटिशियन ने, है
नहीं, अगर वे जिम्मेदारी निभाते तो उन्हें पहले पता चलता था कितना वेट ज़्यादा है, कितना कम है, एक्यूरेट वेट कितना होना चाहिए इसमें, तो उनकी भी कहीं ना कहीं जिम्मेदारी है।
100 ग्राम मुझे लग रहा है आप भी कहीं खिलाड़ी रहे हैं कभी।
नहीं, हम नहीं रहे।
नहीं रहे, लेकिन खिलाड़ियों से जुड़े रहे हैं।
हाँ जी।
तो क्या लगता है कि खिलाड़ियों के बीच में कैसी बात है, और क्योंकि विपक्ष ने सीधा सरकार पर निशाना साधा है और बहुत से लोग बद-, दबी जुबान पे बोल रहे हैं कि कहीं ना कहीं षड्यंत्र है, आप भी खुलकर बोल रहे हैं, तो क्या लगता है आपको?
नहीं, विपक्ष के पास तो मुद्दे नहीं, सरकार का तो देखो इसमें कोई रोल है नहीं।
हम्म।
सरकार थोड़ी चाहेगी कि हमारे खिलाड़ी बाहर लीग फाइनल से नहीं जाएगी, कोई किसी भी देश की सरकार नहीं चाहेगी। तो उसमें इनके स्टाफ की भी गलती है, जो उन्होंने वेट पहले नापा, जो शुरू के तीन मैच हुए उसमें इन, इनका कितना वेट था हमारी बहन का, और जो फाइनल था इनमें सौ ग्राम वेट इनका फालतू आया, तो उनमें कहीं ना कहीं स्टाफ की थोड़ी गलती है।
स्टाफ की गलती है। क्या डाइटिशियन ने ध्यान नहीं दिया या क्या चीज़ लग रही है आपको?
नहीं नहीं, आप एक इस लेवल का खिलाड़ी, उसकी 20 साल की मेहनत लग रही है, गोल्ड मेडल खेलने जा रहा है, वो भी 100% गोल्ड की दावे है। आपने वर्ल्ड नंबर वन रैंक बयासी बाउट जो नहीं आ रही उसे हरा दिया, तो क्लियर था आप गोल्ड मेडल विनर हैं।
तीन बाउट तक आपका वेट ठीक था उस दिन पूरे दिन, शाम को अचानक आपका दो किलो सात सौ ग्राम वेट बढ़ा है, तो क्या डाइट दी गई डाइटिशियन द्वारा? भाई ये तो आपको डाइटिशियन खिलाड़ी नहीं देखेगा कि मुझे क्या खाना है क्या नहीं खाना, ये तो डाइटिशियन को हंड्रेड परसेंट नहीं नहीं ये responsibility why the dietitian and staff is going together, वो इसीलिए जा रहे हैं कि आप तय करें खिलाड़ी को क्या खिलाया जाए, क्या इसमें वेट ना बढ़े, उसका न्यूट्रिशन पूरा हो, उसकी बॉडी फिट रहे, ये तो डाइटिशियन को ही तय करना है।
वो एक ट्रस्ट होता है कि जो डाइटिशियन ने कहा वो।
दो किलो सात सौ ग्राम वजन बढ़ा ही क्यों दिया, पहले सबसे बड़ी बात तो ये गलत है। दो किलो के साथ, और जब आप सुबह तोलने गए फिक्स होता है, आपने भी पहले वेट किया होगा, अगर सौ ग्राम वेट फालतू ही आ रहा था आपको तोलना ही नहीं चाहिए था, आपको क्वालिटी उस पर ही नहीं जाना था, आपको पहले इंजर्ड दिखा के बैकआउट कर लेना था, सिल्वर मेडल तो पक्का हो जाता आपका। गलती प्योरली स्टाफ की है। Why did they back out, क्यों नहीं उन्होंने इंजर्ड घोषित किया? इंजर्ड घोषित करते आपको वेट ही नहीं करना पड़ता, जहां हो आप वहां स्टैंड करते, सिल्वर मेडल आपका पक्का था। अब तो एक अपील है कि जैसे कीनिया वालों के साथ दर्शाया गया कि वो डिस्क्वालीफाई हुए थे क्योंकि टकराए थे, पर मेडल उनको बरकरार रखा, तो उम्मीद है ग्यारह बजे हमारा मेडल बरकरार रहे। सभी इसी सारे देशवासी इस उसमें है कि मेहनत हुई है, उन्हें चाहिए कि उनका सम्मान बरकरार रहना चाहिए, उन्हें सिल्वर मेडल मिलना चाहिए।
जैन जी ने बयान तो जरूर दिया, लेकिन कुछ ऐसा खास स्टैंड देखने के लिए नहीं मिला। बहुत से लोग ये जानना चाहते हैं ऐसा क्यों?
जैन जी स्पोर्ट्स मिनिस्टर नहीं है, जैन जी की सारी निधि स्पोर्ट्स के लिए गई हुई है।
बिल्कुल।
मनु भास्कर जी कल मेडल लेके उतरी, कहाँ पहुंची? जैन जी ने स्वागत किया और सम्मान दिया। तो ये this shows the actions. भाई सबसे पहले बयान दिया, सबसे पहले वो दिया, जो जीत के आ रही है सबसे पहले उनका सम्मान कर रहे हैं, तो आप एक्शन देखिए ना, और क्या चाह रहे हैं। स्पोर्ट्स मंत्रालय जैन जी का नहीं है, उनको ने अपनी तरफ से हर जगह बयान भी देने, अपनी पूरी निधि स्पोर्ट्स को डोनेट करी, उनसे ज़्यादा तो खिलाड़ियों को कोई प्रमोट ही नहीं करता। मैं तो अपने लीडर को सलाम करता हूँ, उसने आते ही सब और सारी निधि डोनेट कर रखी है, और किस तरह से आते ही भास्कर जी को सम्मान दिया बुला के और उनके पूरे परिवार के सामने उनको सम्मानित किया।
आप तो काफ़ी सीनियर हैं, पहले कभी मेरे को याद नहीं है कि ऐसा कुछ हुआ हो कि ओवरवेट होने से मात्र सौ, वो भी सौ ग्राम की डिस्क्वालीफाई कर दिया किसी खिलाड़ी को, वो भी ओलंपिक जैसे बड़े टूर्नामेंट में। डिसअपॉइंटमेंट तो बहुत रहा है, आपको क्या लगता है इसको?
बहुत है, बहुत बहुत डिसअपॉइंटमेंट है। और क्योंकि हम तो सब लोग स्पोर्ट्समैन रहे हैं, जैसे विन ने भी कहा, तो हमें तो ये लग रहा है कि हमारा पर्सनल लॉस है, कंट्री का तो लॉस है ही है ही, लेकिन हमारा भी लॉस है। और मैं इसमें ये मानता हूँ कि ये सिस्टम का फेलियर है, रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का फेलियर है, हमारे जो शेफ डी मिशन वहाँ गए हैं कंटिंजेंट के साथ उनका फेलियर है, जो सपोर्ट स्टाफ है उनका फेलियर है। एक बच्ची जिसको जो सिस्टम से लड़ी हो ओलंपिक्स में क्वालिफाई करने के लिए, उसने अपनी वेट कैटेगरी चेंज करी हो, 53 से 50 केजीज पे आई हो, ट्रायल में कंटेस्टेंट को 10-0 से हराया, कोटा हासिल किया, फिर वो वहाँ गई, एक दिन में 3 बाउट लड़े उसने और तीनों जीते, वर्ल्ड चैंपियन के खिलाफ जीती, अपने से बेटर जो रेसलर्स थे उनके खिलाफ जीती। शायद ये बात किसी को पची नहीं कि ये इतनी सक्सेसफुल क्यों हो रही है। और हम सब लोग रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया और मैं तो
किसको नहीं पची? तो आपको लगता है कि बृजभूषण के खिलाफ जो और उनके बेटे के खिलाफ
hundred percent hundred percent hundred percent इसमें कहीं ना कहीं ये बात जो है रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया को बुरी लगी, जो उस फेडरेशन के कारकुन हैं उनको बुरी लगी कि ये she cocked snook at us और उसके बावजूद ये इतनी सक्सेसफुल हो गई। वरना बहुत सिंपल सा है, रूल सारे लेट डाउन हैं। अगर शेफ डी मिशन चाहते एक कंप्लेंट करते और रूल्स के बेसिस पे विड्रॉ कर लेते, बिफोर द वेइंग, वेइंग होने से पहले विड्रॉ कर सकते थे। लेकिन यही इसीलिए लग रहा है कि कहीं ना कहीं जानबूझ के किया गया कि एक डिजर्विंग बंदी को है ना मेडल ना मिले, क्योंकि उसमें रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया की बेइज्जती होती और बेइज्जती ये होती कि जो रेसलर्स ने अब से एक छः महीने पहले, सात में एक साल पहले जो उन्होंने बहुतान लगाए थे, वो वो सब चीज़ उनको वो खटक रही थी कि अगर ये सक्सेसफुल हो गई, वो वो सब चीज़, वो वो आवाज़ उठाना, क्योंकि बिल्कुल, क्योंकि हमारे यहाँ सिस्टम
वो धरना प्रदर्शन, वो आवाज उठाना, खिलाफ उठाना, वो महंगा पड़ा। बीजेपी के ही लीडर्स थे वो उसमें।
सवाल सवाल बीजेपी या लोक दल या कांग्रेस का नहीं है। सवाल ये है सबसे बड़ी जो हम लोग टैलेंट बहुत है मुल्क में, अनलिमिटेड टैलेंट है, लेकिन हमारे यहाँ जितने भी फेडरेशंस हैं उसके जो कारकुन बनाए जाते हैं वो पॉलिटिशियंस या ब्यूरोक्रेट्स बनाए जाते हैं जिनका स्पोर्ट्स से दूर दूर तक कोई मतलब नहीं होता। आप अगर अभी देखेंगे इस कंटिजेंट में भी, पेरिस वाले में भी, तो एथलीट्स कम हैं और बाबू डोम ज़्यादा गया है। तो उन लोगों को इंचार्ज बनाना चाहिए। स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री से मेरी ये डिमांड है, स्पोर्ट्स मिनिस्टर साहब से भी और प्रधानमंत्री जी से भी, कि हर फेडरेशन का इंचार्ज, प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट उन्हें बनाएं जिनको उस पर्टिकुलर खेल के बारे में मालूम हो। इसीलिए ये प्रॉब्लम हो रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं था। और हम तो दुआ कर रहे हैं कि अब सीएएस उनकी अपील सुनेगा ग्यारह बजे, यहाँ से भी शायद हरीश साल्वे साहब ने और प्रो बोनो लॉयर्स भी कर रहे हैं उन्होंने वहाँ। मतलब मैं तो ये उम्मीद कर रहा हूँ कि इतना बड़ा मिसडेमिनार नहीं है ये। और सबसे बड़ी ताज्जुब की बात है कि Vinesh Phogat का ही वे इन हुआ और किसी रेसलर का वे इन नहीं हुआ। जो गोल्ड मेडल जीती है उसका भी, उसका भी, उसको भी वे नहीं करा। तो कहीं ना कहीं ये लगता है, और मैं समझता हूँ रेसलिंग फेडरेशन की तो कमी है ही, लेकिन थोड़ा वेस्टर्न बायस है हम थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के प्रति। वो लोग भी नहीं चाहते कि जो उनका प्रिजर्व है उसमें कोई इंटरफेयर करे। और आपके चैनल के माध्यम से मैं हॉकी टीम को भी मुबारकबाद देना चाहता हूँ, back to back bronze medal जीता, खासतौर से जो हमारे गोलकीपर हैं श्रीजेश, उनका लास्ट मैच था, मेडल जीते और अपना देश का नाम रोशन किया।
देश का नाम रोशन कर दिया नीरज चोपड़ा ने।
और नीरज चोपड़ा जी ने सिल्वर जीता, पहले हिंदुस्तानी बने हैं वो जो कंसेक्यूटिव ओलंपिक्स में मेडल जीते हैं, मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। और सबसे अच्छी बात जो मुझे लगी इस पूरे उसमें, जो उनकी माता जी ने कहा जो गोल्ड मेडल जीता है उसके बारे में कि वो भी हमारा ही छोरा है। तो ये ये दर्शाता है कि स्पोर्ट्समैन का कोई मजहब नहीं होता, कोई कंट्री नहीं होती, कोई बाउंड्रीज नहीं होती, सब स्पोर्ट्समैन स्पोर्ट्समैन होता है, चाहे किसी जाति का हो, किसी मजहब का हो। एक बार और आपने बात सुनी, बात करी, उसके लिए आपके चैनल का बहुत बहुत धन्यवाद।
आपको लगता है कि बायस रहे हैं इसमें?
नहीं ऐसा तो कुछ नहीं।
आप बाद में जुड़े हैं, आपको थोड़ा सा आइडिया हो ही गया होगा मेरे ख्याल से कि Vinesh Phogat वाला जो मामला हुआ है सौ ग्राम वेट, हाँ क्या लग रहा है,
हाँ उसमें तो कुछ लग रहा है। उसमें तो कुछ लग रहा है कुछ अ, उसके वेट वेट के लेके कुछ किया है लोगों ने।
क्या लग रहा है
कुछ ना कुछ तो चल के आया उसके साथ।
जैसे?
इतनी उसके दवाइयाँ ववाइयाँ का सुना है मैंने मैं न्यूज़ में भी पढ़ा है कि कुछ कुछ अ, कोई दिया है पाउडर वोडर या कुछ।
अच्छा, क्लियर नहीं है आपको अभी,
क्लियर नहीं है।
कुछ कहना चाहेंगे आप लोग?
ये सर टोटल मिसमैनेजमेंट है।
हम्म, किसका?
जो उनका सपोर्टिंग स्टाफ था, उसमें डाइटिशियन है या कोच हैं, जो भी हैं, उनका मिसमैनेजमेंट है।
हम्म,
उन्हें चेक करना चाहिए था कि तो वो तिरपन किलो से पचपन पचास में आई थी, तो उनकी डाइट पर बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए था। और उस रात, जिस रात फाइनल से पहली रात थी, उसमें तो बहुत ही ज़्यादा गौर करनी चाहिए थी कि वेट पे सबसे ज़्यादा गौर वेट पे ही करनी थी, और उसमें वो धोखा कर गए। धोखा किया या हो गया जो भी हुआ, लेकिन मिसमैनेजमेंट रहा है उनके सपोर्टिंग स्टाफ का।
मिसमैनेजमेंट। चलिए, ये थे हमारे साथ आरएलडी के कुछ लीडर्स जिनका ये कहना है कि ये मिसमैनेजमेंट रहा है, षड्यंत्र रहा है और खुल के बोलते हुए भी नज़र आए हैं कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जो धरना प्रदर्शन किया गया था Vinesh Phogat और अन्य खिलाड़ियों द्वारा, उसका हर्जाना ये Vinesh Phogat ने ओलंपिक में भुगता है। Anmol Sharma, TV9 Uttar Pradesh, Meerut.